जय श्री महाकाल, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। आपकी राशि के जातक धन हानि से बहुत जूझते रहते हैं। या तो उन पर बहुत कर्ज हो जाता है, इतना कर्ज हो जाता है कि वो कर्ज वो चुका नहीं पाते हैं। दूसरा ऐसा होता है कि जिन जातकों को उन्होंने या जिसी किसी व्यक्ति को पैसे दिए हैं वो लौटाने का नाम नहीं ले रहा है। और हम जो प्रॉपर्टी बेचना चाहते हैं, जिससे जहाँ से भी जिस चीज़ को बेचकर हमें धन आना चाहता है, या कहीं हमारे नौकरी पेशा रोजगार या जो काम हमने किया है उस काम के पैसे अटके हुए हैं, तो कुल मिलाकर बार बार हमें धन हानि क्यों होती है? और अगर हम ऐसी परिस्थितियों में वर्तमान हैं कि हमने काम किया, हमारे कहीं पैसे रुके हुए हैं जो नहीं आ रहे हैं, या कहीं से भी जो पैसों का सोर्स है जो लाइफ को चलाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और वो रुक गए हैं और उसके लिए कुछ भी प्रयत्न करने पर भी हमें सफलताएं नहीं मिल रही है, धन का आगमन नहीं हो रहा है, जितनी हम मेहनत कर रहे हैं उतना धन हमें नहीं मिल रहा है, तो ये वीडियो आपको पूरा और आखिरी तक देखना चाहिए, क्योंकि धन हानि से संबंधित या धन से जुड़ी हुई जितनी सारी आपकी बाधाएं और परेशानी है उन सभी का एक सकारात्मक समाधान आप प्राप्त करेंगे। दोस्तों, मैं आप सभी से एक निवेदन करना चाहता हूं कि इस वीडियो को यहां से आप पूरा देखें। ये, यह वीडियो सिर्फ आपकी मदद के लिए, आप इस वीडियो को देखकर अपनी खुद की बहुत बड़ी मदद कर सकते हैं और धन हानि संबंधित जित-, जितनी सारी परेशानी है उनसे आप हमेशा के लिए बाहर आ सकते हैं। दूसरा निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करें। कमेंट्स में सबसे पहले भोलेनाथ का नाम लिखें, जय शिव शंभू, हर हर महादेव। और अगर आप चाहते हैं अपनी कुंडली का विश्लेषण हमसे करवाना, स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं। बार बार किसी व्यक्ति को धन हानि होने के पीछे जो मह-, मूल ग्रह है, जिस ग्रह की वजह से परेशानियां शुरू होती है, वो होता है शुक्र और राहु। शुक्र और राहु दोनों उस धन का यूटिलाइज करना इससे मतलब है कि उस धन को किस तरह से आप उपयोग में ला रहे हैं अपनी सुख सुविधाएं, वैभव, अ, संपत्ति, उन सभी चीज़ों के लिए। तो इन दोनों को मैनेज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैनेज करने से मतलब है कि इन दोनों से जुड़े हुए जितने सारे उपाय हैं आपको उन पर ध्यान देना होगा। सबसे पहला उपाय शुक्र को मजबूत करने के लिए भगवान भोलेनाथ को वस्त्र, शिवलिंग पर वस्त्र अर्पित करें। चाहे वो आप एक भगवा कलर का गमछा हो, चाहे वो वस्त्र हो, शिवलिंग के लिए वस्त्र हो, वो वस्त्र डोनेट जरूर करें। डोनेट से मतलब है भगवान को अर्पित करें, चढ़ाए। चढ़ाने से शुक्र बहुत मजबूत होगा। और इत्र जरूर लगाए भगवान भोलेनाथ को। तो शुक्र और राहु दोनों से संबंधित जितनी सारे विकार हैं वो आपकी कुंडली से खत्म होंगे और उनके खत्म होने से आपके जीवन में एक पॉजिटिव वाइब्रेशन क्रिएट होगा। जो पैसे रुके हैं उनमें तेजी आएगी और आप खुद पाएंगे कि धीरे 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 चीज़ें आगे बढ़ रही है। दूसरा एक मूल कारण होता है, बहुत सारे जातक अपना धन बिना किसी सोचे समझे कहीं भी निवेश कर देते हैं। ऐसी गलती कभी ना करें। किसी व्यक्ति की बातों में आकर ऐसी गलती न करना है। हमें हमारे बुद्धि विवेक से चीज़ों को समझना है, सोचना है, फिर निर्णय लेना है। जो आपका मन कह रहा है, जो आपकी आत्मा कह रही है, क्योंकि वो आपके बारे में सब जानती है और आपके बारे में अच्छा और बुरा आपकी आत्मा आपको इंडिकेट करती ही है। बस आप उसे ध्यान से सुनने वाला होना चाहिए। तो उस आवाज़ को ज़रूर सुने, वो आवाज़ आपकी मदद के लिए, वो आवाज़ आपको हेल्प करेगी और किसी भी बड़ी परेशानी से, धन से संबंधित या कोई भी समस्या से आपको बचाएगी। तो उस आवाज़ को आप दरकिनार ना करें। तीसरा है, हर शुक्रवार माँ लक्ष्मी के दर्शन करने जाए। शुक्रवार के दिन जो भी हो कमल का फूल माँ लक्ष्मी को अर्पित करें। साथ ही साथ माँ लक्ष्मी को आप कमल के फूल अर्पित करने के साथ साथ ही वहीं पर माँ का ध्यान करें। तो माँ लक्ष्मी की आराधना और पूजा अर्चना करने से भी कई सारे जातकों के जीवन में एक सकारात्मक बदलाव देखने को मिला है। अब इन सभी उपायों के बाद एक महत्वपूर्ण बात है कि नियमित बजरंग बाण पढ़े, नियमित बजरंग बाण पढ़े, सुबह शाम दो वक्त पढ़े। पढ़ने से भी धन से संबंधित जितनी सारी हानियां हैं, नुकसान है, उन सभी से आप बच पाएंगे और उनमें बहुत रिलीफ मैंने बहुत सारे जातकों को देखा है। आप भी करेंगे, आपको भी ज़रूर ज़रूर रिलीफ मिलेगा। दोस्तों, अगर ये वीडियो कहीं भी आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना और कमेंट्स बताना कि वीडियो आपको कैसा लगा। अगर अच्छा लगा हो तो अच्छा बताना, जैसा भी लगा हो ज़रूर बताना। चाहते अपनी कुंडली का विश्लेषण हमसे करवाना, स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं। ओम नमः शिवाय।